भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों, अपन इस वीडियो में बात करेंगे Dream11 Tobago T ten blast match के बारे में, जो कि खेला जाएगा दोस्तों पी, पिजन पॉइंट स्ट्राइकर्स और पायरेट्स बे राइडर्स के बीच ये मैच खेला जाएगा। इस वीडियो में आप लोग को मैं सभी ट्रंप प्लेयर के बारे में बताऊंगा दोस्तों, ऐसे कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जिनको आप अपनी टीम में लोगे, ऐसे कौन-कौन से लोअर सिलेक्शन प्लेयर्स हैं जो आपकी टीम के लिए दोस्तों एक्स फैक्टर का काम करेंगे। तो बिल्कुल आप वीडियो को लास्ट तक देखो। कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है दोस्तों जीएल में और एसएल में दोस्तों आपको कौन-कौन से प्लेयर को लेना है, सभी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। बस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखना है, ठीक है। चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े हो तो भाइयों फाइनल टीम और अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करो। यहाँ पे मैं आपको toss and lineup, toss and lineup के अपडेट से लेकर के दोस्तों सभी चीज़ें मेरी फाइनल टीम जो टीम रहेगी ना सिर्फ यहीं पे मिलेंगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। तो बिल्कुल आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ। चलिए बात करें दोस्तों मैच के बारे में, दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में। तो भाइयों यहाँ पे एक चीज़ जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, पीपीएस की जो टीम है ना, पिजन की जो टीम है, अभी तक लास्ट का जो पाँच मैच खेली है उसमें से दोस्तों इसकी टीम ने ना दो मैच ही विन किया है, तीन मैच हारी है। सेम टू दोस्तों PBR की जो टीम है ये भी अपना पाँच मैच खेली, उसमें सिर्फ दो मैच विन करी है, तीन मैच हारी है। तो दोनों टीमें इक्वल हैं, बट दोस्तों इनकी टीमें में मुझे जो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग लगता है ना PBR का टीम लगता है, ठीक है। मुझे थोड़ा बहुत स्ट्रांग लगता है, बट देखना पड़ेगा कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। त्रिनिदाद में मैच खेला जाएगा दोस्तों, सेम वेन्यू सौ पार्क, ठीक है, सौ पार्क में मैच खेला जा रहा है। एवरेज स्कोर आपको हंड्रेड प्लस देखने को मिल जाएगा। और पेसर स्पिनर की बात करें तो बैलेंस सरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बॉल बॉलिंग से। पेसर्स को भी उतना हेल्प मिलता है जितना स्पिन को यहाँ पे मिलता है दोस्तों, ठीक है। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो हेड टू हेड में देखें दोस्तों यहाँ पे तो जो दो मैच खेले गए हैं उसमें दोस्तों PBR की टीम ने यहाँ पे दोनों के दोनों मैच विन किया है। इसीलिए दोस्तों मैं PBR को फेवर कर रहा था, ठीक है। PBR की टीम मुझे थोड़ी स्ट्रांग लगती है यहाँ पे, ठीक है, दोनों का मैच होता है तो, तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इस चीज़ को ध्यान देना। चलिए दोस्तों लास्ट मैच के लाइनअप के बारे में बात करें दोनों टीमों का, तो दोस्तों इनका जो बैटिंग यूनिट है ना लास्ट मैच के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखें तो यहाँ पे माइक जोस, एम जोसेफ जो है ना, बी एम के बी जोसेफ बोल सकते हैं उनको, ठीक है। और ये आपको 79 करते हुए यहाँ पे दिखे थे। जेसी बूटन है ये दोस्तों 33 रन्स आपको करते हुए दिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अकिल कूपर हैं ये 27 रन किए थे, ठीक है। तो ये इनका टॉप ऑर्डर है, ठीक है। उसमें दोस्तों एम जोसेफ हैं और यहाँ पे जेसी बूटन हैं और अकिल कूपर हैं, ये आपको टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करते दिखेंगे। टीम के कैप्टन है डेरोन। डेरोन आपको चौथे पाँचवें नंबर पे भी बैटिंग करते हुए दिखते हैं जनरली ये, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। तो ये दोस्तों इनका जो बैटिंग यूनिट है ना लास्ट मैच के अकॉर्डिंग ये रहा है। उसके बाद दोस्तों जे केंट है, ए अलेक्जेंडर हैं, नानन है दोस्तों यहाँ पे, और रॉबर्ट्स हैं, ठीक है, आर विलियम्स हैं, ए डेनियल है, और दोस्तों यहाँ पे सांघी हैं, ठीक है। ये सांघी जो प्लेयर है ना वो अच्छा प्लेयर है, बॉलिंग कर लेता है, लेकिन पता नहीं इस मैच में बॉलिंग करेगा कि नहीं। बट दोस्तों इंपॉर्टेंट जो यहाँ से बैटर्स हैं इनको देख सकते हो, ठीक है। जोसेफ इंपॉर्टेंट रहेंगे, बूटन इंपॉर्टेंट रहेंगे, कूपर इंपॉर्टेंट रहेंगे, अलेक्जेंडर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर इनका बैटिंग आ जाए तो, ठीक है। तो ये इनका बैटिंग यूनिट है दोस्तों। अब इनके बॉलिंग यूनिट की तरफ देखें तो दोस्तों यहाँ पे आपको अकिल कूपर हैं जो कि आपको टॉप ऑर्डर पे बैटिंग प्लस दो ओवर की बॉलिंग भी करते हुए दिखते हैं, ठीक है। तो इनको लेकर के चलेंगे। उसके बाद दोस्तों डेरोन है टीम के कैप्टन, ये भी दोस्तों दो ओवर का बॉलिंग करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। एक विकेट यहाँ पे लेते हुए दिख रहे हैं प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग, ठीक है। रयान विलियम्स हैं, ये भी दोस्तों एक से दो ओवर की बॉलिंग करते हैं। मेनली दोस्तों दो ओवर का बॉलिंग इनका फिक्स रहता है, लेकिन इन्होंने लास्ट मैच जो खेले थे उसमें एक ओवर बॉलिंग किया था, एक विकेट लेकर के गए थे। आरोन नानन है दोस्तों, ये दो ओवर की पूरी पूरी बॉलिंग किए थे और एक विकेट इनको मिला था, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, ध्यान दे करके चलिएगा, ठीक है। रॉबर्ट्स हैं उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, लेकिन दोस्तों देखो यहाँ पे एक बार इन्होंने डाला था, एक विकेट भी लिया था, ठीक है। तो इस चीज़ को कंसिडर करते हुए आप जीएल वगैरह में रॉबर्ट्स को लेकर के चल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों डेनियल है, मैं इनको नहीं लूँगा, प्रेफरेंस नहीं दूंगा, ठीक है। उनके जगह मैं रॉबर्ट्स को प्रेफरेंस दे सकता हूँ। यहाँ पे दोस्तों सांघी हैं, ये भी बॉलिंग कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों ये थोड़े किफ़ायती रहते हैं हमेशा। देखो यहाँ पे अट्ठारह का इकोनॉमी है, मतलब एक ओवर डाले था, अट्ठारह रन दिए थे दोस्तों इन्होंने, ठीक है। तो ये चीज़ को देखते हुए कंसिडर कर सकते हो। यहाँ से जो इम्पोर्टेंट रहेंगे ना बॉलिंग सेक्शन से, देखो कूपर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दो, डेरोन को इंपॉर्टेंस दो, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं ये, ठीक है। आरोन नानन को इंपॉर्टेंस दे सकते हो यहाँ पे, और रॉबर्ट्स को दे सकते हो, और रयान विलियम्स से पांच जो प्लेयर है ना इन, इनको बॉलिंग से इनको प्रेफरेंस दे सकते हो, लेकिन जो मेन रहेंगे उनमें तीन ही रहेंगे, अकिल कूपर हैं, डेरोन हैं और यहाँ पे दोस्तों रयान विलियम्स हैं। इन्हीं प्लेयर्स को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस देने की कोशिश करूँगा। तो ये दोस्तों इनका बॉलिंग यूनिट है, मैंने आपको हर एक चीज़ बताया, आप यहाँ पे खुद भी देख सकते हो। आगे बात करें अपन तो दोस्तों अब टीम पीबीआर के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के लास्ट मैच के लाइनअप के अकॉर्डिंग बात करें तो पीबीआर की टीम से दोस्तों ओपन करते हुए आपको दिखेंगे नाविन स्टीवर्ट्स, टीम के कैप्टन है, प्लेयर काफ़ी शानदार, थर्टी नाइन की इनिंग जो है यहाँ पे काफ़ी शानदार रही थी, तो खेलेंगे तो लेकर के चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको दिखेंगे क्रिस्टोफर विंसेंट, प्लेयर ये भी अच्छे हैं, लेकिन इनका हर मैच में बल्ला नहीं चलता, जैसा कि यहाँ पे चार रन पे आउट हुए थे, ठीक है। दो दो बॉल खेले, एक पे चौका पड़ा, सेकंड में दोस्तों आउट हो गए थे, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं विंसेंट, ट्राई करके चल सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। आपको दिखेंगे यहाँ पे दोस्तों सैमन हुपर, प्लेयर काफ़ी शानदार हिटिंग कैपेबिलिटी रखता है, ठीक है। तिरपन रन लास्ट मैच किया, अच्छा प्लेयर है, अगर खेलता है तो बिल्कुल आप इनको टीम में लेकर के चल सकते हो। मार्लोन रिचर्ड्स आपको दिखेंगे चौबीस रन करते हुए दिख रहे हैं तेरह बॉलों के अंदर, तो इनके पास भी हिटिंग कैपेबिलिटी है, मार्लोन रिचर्ड्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर खेलेंगे तो, ठीक है। तो ये दोस्तों इनका बॉलिंग यूनिट है जो कि लास्ट मैच के अकॉर्डिंग यहाँ पे दोस्तों आपको दिखेंगे थर्टन, यहाँ पे डुनकैन और यहाँ पे दोस्तों वैनकिन है और डी मुरे हैं और यहाँ पे ब्रुक्स हैं, एम जेम्स हैं और यहाँ पे दोस्तों रामसे हैं। तो ये इनका बैटिंग यूनिट है लास्ट मैच के अकॉर्डिंग, जो कि इंपॉर्टेंट यहाँ पे नाविन रहेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट सैमन हुपर हैं और मार्लोन रिचर्ड्स और यहाँ पे विंसेंट है। ये प्लेयर्स मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट लगे, इनको मैं बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई करके चलूँगा। तो दोस्तों आगे बात करें अपन बॉलिंग यूनिट की इनकी टीम के, तो भाइयों बॉलिंग यूनिट से बात करें तो देखो आपको नाविन स्टीवर्ट्स हैं टीम के कैप्टन, ये ओपनिंग पे बैटिंग भी करते हैं प्लस दो ओवर की बॉलिंग करते हैं, तो इनको तो लेकर के चलना ही पड़ेगा, ड्रॉप कर दोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा दोस्तों आप लोग के लिए, ठीक है। तो लेकर के चलो। मार्लोन रिचर्ड्स भी, ये भी दोस्तों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है, प्लस ये एक से दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि दोस्तों तेईस रन खा गया था, सेकंड ओवर नहीं मिला इनको, लेकिन इनको मिल सकता है, ठीक है। बैटिंग भी कर लेंगे, बॉलिंग भी कर लेंगे। विंसेंट, ये भी दोस्तों टॉप ऑर्डर के प्लेयर, आपको मैंने बताया ऊपर में दो विकेट लेकर के जा रहे हैं, यहाँ पे दो ओवर की पूरी पूरी बॉलिंग कर रहे हैं, तो इनको भी लेकर के चलो, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर, ठीक है। इंपॉर्टेंट नहीं, का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वैनकिन है, ट्राई कर सकते हो, लेकिन मुझे उतने खासे नहीं लगते मुझे, ठीक है। दो ओवर की बॉलिंग मिल जाएगा तो काम अच्छा कर सकते हैं, लेकिन एक ही ओवर की बॉलिंग मिलेगी तो दोस्तों बहुत रन खाएंगे। यहाँ पे थर्टन आपको दिखेंगे दो दो ओवर की बॉलिंग करते हुए, यहाँ पे दो विकेट भी लिए हुए हैं ये। तो दोस्तों थर्टन को अपनी टीम में लेना चाहो तो लेकर के चल सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ब्रुक्स दिखेंगे, वो मुझे इतने इंपॉर्टेंट नहीं लगे तो नहीं लूँगा। सेमन ऊपर हैं और ये दोस्तों बैटिंग से भी अच्छा काम कर रहे थे ऊपर में, मैंने आपको बताया है, ठीक है। सेमन ऊपर बैटिंग से भी दोस्तों ठीक ठाक कर लेते हैं, तो इनको लेकर के चलो। जो यहाँ से इंपॉर्टेंट बॉलर रहेंगे, देखो स्टीवर्ट्स हैं जो कि ऑलराउंडर हैं, ठीक है। विंसेंट ये भी ऑलराउंडर प्लेयर, इनको भी लेकर के चलेंगे। थर्टन को ट्राई कर सकते हो, सेमन ऊपर हैं, ठीक है। मार्लोन रिचर्ड्स हैं, इनको ट्राई करके चल सकते हो। बाकी को अपने अकॉर्डिंग देख लेना, लेना रहेगा तो अपने हिसाब से ले भी सकते हो। बट दोस्तों जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे मैंने यहाँ पे आपको बता दिए हैं। दोस्तों बात करें प्लेयर सिलेक्शन की, टीम के बारे में बात करें कैसी टीम बनेगी हमारी, तो भाइयों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे तो थर्टन सबसे ऊपर दिखेंगे, जो कि आपको टॉप ऑर्डर पे दोस्तों सभी चीज़ें करते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो इनको लेकर के चलेंगे। मुरा को तभी लेना जब आप टॉप ऑर्डर को फ्लॉप करो, क्योंकि इनका दोस्तों बैटिंग बहुत डाउन रहेगा तो मैं कंसिडर नहीं करूंगा। बाकी आप अगर मिनी जेल एकदम रिस्की वाला खेल रहे हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं तो कंसिडर नहीं कर रहा हूँ इनको, ठीक है। फर्गूसन इंपॉर्टेंट नहीं है, जेक एंड इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जूलियन अगर खेलेगा तो ये ठीक ठाक प्लेयर है, इसको ट्राई करके चल सकते हो। तो दोस्तों अब चलो आते हैं सीधे बैटिंग सेक्शन की तरफ। और बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अकिल कूपर टीम में लेकर के चलना है, ठीक है। जोसेफ को लेकर के चलना है दोस्तों, बॉलिंग करता नहीं है ये, बैटिंग से ही आपको पॉइंट्स दे करके जाएगा, ठीक है। तो इनको लेकर के चलेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको दिखेंगे डुनकैन, ठीक है, ये प्लेयर भी ठीक ठाक है और अभी का अभी तक जितने भी मैच खेले हैं ना उनमें तीन मैच में ड्रीम टीम में यहाँ पे चार रन बना, चार पॉइंट के साथ भी ड्रीम टीम में आया था, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हो, लेकिन हर मैच में नहीं चलता ये, इतना भी याद रख के चलिएगा, ठीक है। तो ये दो प्लेयर जो टॉप के हैं उनको तो लेकर के चलना ही चलना है आपको। बट यहाँ से दोस्तों आपको ब्रुक्स दिखेंगे जो कि गेम चेंजर अगर लग रहा है तो लेकर के चलो, क्योंकि एक आध दो ओवर की बॉलिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट उतने नहीं रहेंगे। तो एवन लेविस से यहाँ पे लाइनअप में ज़रूर मतलब स्क्वाड में ज़रूर हैं, लेकिन दोस्तों खेलने के बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है। टी टेन के मैचेस बहुत कम खेलते हैं ये वाले। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डुनकन है, इसके बारे में बात कर चुका हूँ, लेकिन आपको लेना रहेगा तो ले सकते हो, ड्रॉप करना रहेगा तो ड्रॉप कर सकते हो। मैं ऑलराउंडर सेक्शन में आता हूँ, विंसेंट हैं, इनको लेकर के चलूँगा, हुपर को भी अपनी टीम में लेकर के चलूँगा दोस्तों, ठीक है। प्लेयर काफ़ी शानदार बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से काम कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको दिखेंगे जेसी वुटन, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, ठीक है। एन स्टीवर्ट हैं, ये भी दोस्तों आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से पॉइंट्स दे रहे हैं, तो लेकर के चलना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पे टीम के कैप्टन है डायरोन, इनको भी अपनी टीम में लेकर के चलूँगा। बॉलिंग दो ओवर का करते हैं, प्लस दोस्तों ये तीसरे चौथे नंबर पे बैटिंग भी करने के लिए आ जाते हैं, तो इनको लेकर के चलना ही पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से दिखेंगे जोशुआ वॉर करके एक प्लेयर है, जो कि लास्ट मैच खेले नहीं थे, लेकिन ये खेलते हैं ना तो बिल्कुल इनको टीम में लेने लायक रहेंगे, इनको डायरेक्ट आप टीम में लेकर के चल सकते हो दोस्तों। यहाँ पे डेनियल दिखेंगे, डेनियल उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, बाकी आप जीएल वगैरह में चाहो तो ऐसे प्लेयर्स को ट्राई करके चल सकते हो। डेनियल कभी भी आपके लिए पॉइंट्स दे करके जा सकते हैं। नीचे के प्लेयर जो हैं उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। जो ऑलराउंडर सेक्शन से है ना, ये चार प्लेयर को ही मैं अपनी टीम में लेकर के जाऊँगा। बॉलिंग सेक्शन की तरफ आते हैं दोस्तों। बॉलिंग सेक्शन में जो हमें इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखेंगे ना, देखो मार्लोन रिचर्ड्स हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, टीम में बिल्कुल लेकर के चलिएगा, ठीक है। रॉबर्ट्स को भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो, ये भी अच्छा खासा बॉलिंग कर लेते हैं, तो इनको लेना चाहो तो लेकर के चल सकते हो। आर विलियम्स आपको दिखेंगे, आर विलियम्स का भी बॉलिंग ठीक ठाक रहता है, तो बिल्कुल आप इनको कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। दोनों में से किसी एक प्लेयर को सिलेक्शन भी बहुत कम है और प्लेयर काफ़ी शानदार है दोस्तों, ठीक है। अलेक्जेंडर उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे यहाँ से। यहाँ पे दोस्तों सांघी हैं, ये भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, ठीक है। लेना है तो आपको यहाँ पे दो प्लेयर, यहाँ पे रॉबर्ट्स हैं, यहाँ पे विलियम्स हैं, इनको इनमें से किसी एक प्लेयर को अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप बैटिंग सेक्शन की तरफ आ जाएं और डुनकन को यहाँ से अपनी टीम में लेकर के चलें, और एक आध प्लेयर दोस्तों यहाँ से जो कि आपके लिए काम करके जाएं, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में तो नहीं है, लेकिन ब्रुक्स को आप ट्राई कर सकते हो। लेकिन मुझे ज़्यादा पर्सनली ऐसे प्लेयर्स को लेने का मन है जो कि आपको दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग दे, और प्रॉपर, प्रॉपर बॉलिंग दोस्तों आर विलियम्स आपको दे करके जा सकता है। तो अभी के लिए मैं आर विलियम्स को लेकर के गया हूँ अपनी टीम में, और ये मेरी दोस्तों इस मैच की डेमो टीम रहेगी। यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ आप लोगों के लिए तो एन स्टुअर्ट्स हैं important captain vice captain, Vincent है दोस्तों, इनको भी सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। जोसेफ हैं, इनको सीवीसी ट्राई करना चाहो तो सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये तीन प्लेयर मैं आपको ऑप्शन में बता रहा हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। बाकी दोस्तों जो मेरी फाइनल टीम रहेगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे आफ्टर टॉस, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.